सो हाई गाई वेलकम बैक तो अवर यूटुब चैनल वेलकम तो माई न्यू विडियो आजके इस वीडियो में बात करने वाले हैं निफ्टी वायंक के उपर मेरे क्या व्यूज रहेंगे सपोर्ट रिजिस्ट्टन्स लेवल क्या रहेगा आज क्या क्या हुआ है market में और आगे आने वाले sessions में और क्या क्या हो सकता है इन सब के उपर आज हम लोग इस वीडियो में discussion करने वाले हैं तो जो भी लोग इस वीडियो को first time देख रहे हैं और इस channel के उपर अभी नए आए हैं उन लोग को मैं बताना चाहूंगी मैं इस channel पे nifty bank और n analysis videos upload करती हूं support resistance क्या रहेंगे next trading session के लिए इसके बारे में जानकारी देती हूं यहां से निफ्टी और bank nifty का trend क्या रहेगा इसके बारे में आपको यहां पर मेरे channel के उपर videos मिल जाएंगे इसके साथ साथ आपको stock के related share market के related सारी news मिलती जाएगी तो अगर आपने इस channel को अ कर दो ताकि आगे आने वाले videos की जानकारी आपको सही से आती जाए एक और important बात अगर आपने अभी तक मुझे मेरे public telegram channel के उपर join नहीं किया है तो live market के दौरान आप बहुत सारी updates बहुत सारे important levels बहुत सारे important messages मिस कर रहे हो तो यह free channel है और इसका link नीचे description box में मैंने provide कर दिया है यहाँ पर आपको डेली जो premium group के अंदर false trade होता है वो मैं यहाँ पर भी update कर देती हूँ सिवाए expiry के तो यहाँ पर भी लोग बढ़िया से बढ़िया profit बना रहे हैं तो members के भी कुछ important screenshots, reviews मैंने यहाँ पर update किये हुए है और premium group के regarding सारी details आपको यहाँ पर मिल जाएगी और इसके साथ साथ important levels यहाँ से आगे live market के दोरान bank nifty और nifty कहा तक जा सकता है एक level का support अगर break होता है तो downside के लिए कौन से targets रहेंगे तो देखिए 926 को मैंने 38,050 अगर break होता है तो यहाँ से downside के targets दिये हुए थे साथ में upside के लिए भी मैंने target दिया था लेकिन trend negative ही था morning से ही nifty bank जो है वो negative trend में ही था और आज हमने एक भी C का trade नहीं लिया है सिर्फ P के trade लिये और बढ़िया profit हुआ है इस हफते के लिए तो अभी अगर देखे तो मैंने आप से कहा भी था कि यहाँ पर profit book कर लेना चाहिए और आज गिरावट देखिए कहा तक दिखाई दी है तो यही बात है हमारे levels की तो यहाँ पर आपको इस channel के उपर सारी important updates मिलती जाती है तो यहाँ पर join करना मत भूलिएगा so I hope कि आपको समझ में आ चुका है अभी हम लोग bank nifty का analysis स्टार्ट करते हैं तो bank nifty की closing कहा पर आई है 37,755 के पास nifty bank आज बंद हुआ है तो आज का low अगर देखे तो 37,249 के पास nifty bank ने आज low किया था और मैंने आप से कहा भी था कि यहाँ से सीधा उपर nifty bank नहीं और वही हुआ 38,200 यह level मैंने आप से बात की थी कि अगर इस level के उपर nifty bank चला जाता है closing basis के उपर तभी एक upside के लिए 500 to 1000 points की और upside की rally हम लोग देख सकते हैं otherwise यहाँ से मुझे market थोड़ा range bound और correction देता हुआ दिखाई दे रहा है और मैंने एक पिछले वीडियो में कहा भी 37,500 का support test हो सकता है और अगर 37,500 के पास गिरावट नहीं रुकती है तो downside के लिए 37,000 का support intact रहेगा और वही आज देखने को भी मिला है बहुत time nifty bank ने consolidate किया था 38,000 के level के उपर लेकिन नहीं टिक पाया और जैसे ही 37,950-900 break हुआ nifty bank के अंदर भारी गिरावट हुई 37,250 तक nifty bank आज गिरता हुआ हमें दिखाई दिया है और डेली चार्ट के ओपर एक negative candle nifty bank ने फॉर्म की है option chain data अगर देखे next week के expiry का तो देखे call side में सबसे ज़ादा अगर हम लोग open interest की बात करे तो call side में 70,000 का open interest है 38,500 के उपर वही सबसे ज़ादा call writing भी हमें इसी level के उपर दिख रही है upside की और अगर बात करे तो 12,000 की call writing 39,000 के उपर हुई है अभी अगर इन levels की बात करे तो देखे call side में 30,000 की writing हुई है 38,000 के उपर सामने देखे तो 2,900 की ही सिर्फ put writing हुई है put writing की बात करे तो देखे highest put writing 22,000 की है 37,500 के level के उपर तो अभी अगर scenario देखे हम लोग तो nifty bank थोड़े time के लिए 37,000 और 38,000 के बीच में फसा हुआ हमें दिखाई दे सकता है थोड़े time के लिए consolidation कर सकता है range bound trade हो सकता है next week के लिए क्योंकि ये week बहुत बढ़िया गया था और ये week अच्छा profit हुआ है और movement भी बहुत बढ़िया मिला है volatility भी बहुत बढ़िया थी तो next week के लिए थोड़ा alert रहेगा जो लोगों ने इस week जो उनका डेली week का target था उससे जादा अच्छीव किया है तो next week के लिए आप थोड़ा कम ही अच्छीव करो ये मेरी सला रहेगी क्योंकि next week range bound movement हो सकता है 37,000 और 38,000 के बीच में अगर nifty bank फस जाता है तो तो अभी चार्ट के उपर से अगर हम लोग देखे तो important support और resistance के क्या levels रहेंगे nifty bank के रिए तो देखे फर्स्ट important support रहेगा यहां से 37,000 550 का level तो देखे अगर कल nifty bank इस level से नीचे फिसल जाता है या फिर 5-10 minutes इस level से नीचे trade करता है तो यहां से फिर से 37,250 और 300 का support टेस्ट होने के chances है और इससे नीचे के गिरावट तभी होगी जब nifty 37,250 का level break करेगा तो अगर 37,250 break होता है तो next important और psychological important support है nifty bank के लिए 37,000 550 का level तो यह important support के levels रहेंगे nifty bank के लिए resistance की अगर बात करे हम लोग यहां से तो फिलहाल resistance के ओपर ही closing मिली है या फिर कहें तो आसपास की closing मिली है 37,750 यह nifty bank के लिए resistance था और अभी इसके आसपास की closing मिली है तो अच्छी बात है लेकिन अगर nifty bank 37,750 को नहीं hold करता है तो गिरावट बढ़ेगी लेकिन अगर इंट्राडे में इस resistance के उपर तिकता है अगर इंट्राडे low इससे नीचे नहीं होता है तो यहां से nifty bank हमें upside के लिए 37,950 के resistance के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है और अगर एक बार nifty bank 37,950 के लेवल के ओपर 15 से 30 मिनिट के लिए ट्रेड कर लेता है तो यहां से फिर से 38,100 का resistance टेस होने के chances nifty bank के बने हुए है फिलाल अगर nifty bank की हम लोग range की बात करें तो nifty bank की जो range है वो 37,100 से लेके 38,100 के बीच में रहेगी और यहां पर nifty bank थोड़े time के लिए consolidation कर सकता है downside के लिए गिरावट सबसे ज़्यादा कब activate होगी जब nifty bank हमें ये level break करता हुआ दिखाई देगा 36,850 and 750 ये अगर level nifty bank closing basis के उपर break करता है तो यहां से short term के लिए nifty bank bearish mode में जाता हुआ दिखाई देगा फिर इस level को भी test कर सकता है लेकिन फिलाल अभी देखे तो अगर इस zone में consolidation होता है तो यहां से 38,900 और 39,000 का upside के लिए नifty bank का target रहेगा तो जो भी levels बताएं है अपने chart के उपर जरूर mark कीजेगा आपको trading के वक्त definitely helpful होगा और कुछ भी doubt रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हैं मैं आपको answer कर दोंगी तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक like जरूर कर देना वीडियो अगर बहुत जदा अच्छा लगा है तो share कर देना अपने friends family के साथ जिनको भी ये video useful है उन सब के साथ इस वीडि